लोगों से वोट देनी की अपील की इस दोरान उनकी साथ बड़सर विधानसभाक शेत्र के प्रभारी उत्राखंड से विधायक विनोत कंडारी भी मौचूद रहे उत्राखंड से आये विधायक विनोत कंडारी ने कहा कि बड़सर विधानसभाक शेत्र से भाजपा ने महला कारिकरता को टिकर दे कर महलाओं का मान सम्मान बढ़ा है हिमाचल में भी उत्राखंड और उत्तरप्रदेश की तरह रिवास बदलेगा और भाजपा पूर्ण बहुमत के साथ जीतेगी वहीं भाजपा प्रत्याशी माया शर्मा ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी के द्रिष्टी पत्र में महलाओं को नौकरी में 33 प्रतिशत आरक्षन देने का जो वादा किया है उसे महलाओं को आतनिर्भर बननी में मदद मिलेगी साथ युनोने विधानसभाग शेत्र में कॉंग्रस विधायक के द्वारा विकास के अंदेखी करने के आरोप लगाए और जिस तरी के से मैं महहूल देख रहा हूं तो जो रिवास बदलने का जो नारा हमने दिया हूं निश्ची तोर पर यहां की जंता बदलेगा पुना यहां पर भारतिंता पार्टी की सरकार बनेगा बहुत अच्छा मिल रहा है जहां मैं जा रही हूं जन तक अशीरबाद में पर मुखमुद्दे ऐसे हैं जो लोगों के काम है जैसे बीजेपी सरकार ने चलाए थे अगर बोलते हैं मैडम जी बीजेपी सरकार आती है या आप आते हैं तो जो हमारे काम चले हो उनको पुरा प्राशियों का ठीक इससे मेरी मेल लेंजों बहुत खुष हैं जो 33 एक्षन दिया उससे बहुत खुष हैं पहले भी हमारे ठोकर प्रायमकुमार धोमल जी ने पंचैति राज में दिया था तो मेरी भेने कोई परधान बनी थी कोजिला परस्त बनी कोई बीडिसी बनी थी तो भेने मेरी सब खुष हैं